हे गाइस, आप सभी को फिर से मेरे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग Derect Walcott की द्वारा लिखी गई एक famous poem a far cry from Africa के बारे में जानेंगे। दोस्तों, नाम से ही पता चलता है कि ये Africa को लेकर है, ठीक है। तो इस पोएम को जानने से पहले हम लोगों को बहुत सारे बैकग्राउंड जानना पड़ेगा, क्योंकि बैकग्राउंड बहुत ज़रूरी है। आप सभी को पहले लगेगा कि पोएम बहुत डिफिकल्ट है, सच में डिफिकल्ट भी है शायद, लेकिन आप अगर इसको ध्यान से सुनेंगे, ध्यान से एक बार पढ़ लेंगे तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगी पूरी चीज़। तो वीडियो बहुत फ़ायदेमंद होने वाला है, वीडियो को अंत तक देखिए। तो चलिए कुछ बैकग्राउंड पहले जान लेते हैं। दोस्तों, Derect Walcott एक सेंट लूसियन पोएट और प्लेराइट थे। उनका जन्म हुआ था ट्वेंटी थर्ड जनवरी 1930 को और उनका डेथ हुआ था सेवनटीन मार्च 2017 को। दोस्तों, वो यूनिवर्सिटी ऑफ अल्बर्टस का फर्स्ट डिस्टिंग्विश्ड स्कॉलर थे। उन्होंने प्रोफेसर के भी काम किया था, कहाँ पर? यूनिवर्सिटी ऑफ एसेक्स पर एज अ पोएट्री टीचर। और उन्होंने 1992 में लिटरेचर को लेकर नोबेल प्राइज भी जीता था। दोस्तों, ये था कुछ बैकग्राउंड। अब दोस्तों, इस पोएम की बैकग्राउंड की अगर बात करें तो इस पोएम को पब्लिश किया गया था 1962 में। अब दोस्तों, इस पोएम को लिखने का मकसद क्या था? एक्चुअली 1950 में ब्रिटिश लोग जो है Africa में कॉलोनी एस्टेब्लिश किया था। Africa का कहाँ पर? केनिया नाम की जगह पर, ठीक है। तो कॉलोनी एस्टेब्लिश करने के बाद वो लोग Africa के जो पीपल है उसके ऊपर बहुत सारे टॉर्चर, इसीलिए केनिया पर एक दल पैदा होता है जिसका नाम है माओ माओ, जो कि बहुत फेरस दल था एक, जो लोग चाहते थे कि ब्रिटिश का जो टॉर्चर है उसके खिलाफ हम लोग बदला लेंगे। वो इतना डेंजरस था कि वाइट जो पीपल है, किसके अगर कलर भी वाइट होते तो उसको भी मार देते थे, चाहे वो छोटा बच्चा हो या पर बूढ़ा हो, ठीक है, तो सभी को मार देते, छोटे बच्चे को भी नहीं छोड़ते थे। इतना फेरस दल था। इसी को लेकर ये पोएम लिखा गया है। एक्चुअली जो पोएट है वो ब्रिटिश भी थे, अफ्रीकन भी थे। उनके ग्रैंडमदर था ब्लैक, सॉरी ग्रैंडमदर थे वाइट और उनके ग्रैंडफादर था ब्लैक, इसलिए दोनों के लिए उनके मन में एक सिंपैथी था और रहते थे भी इसी जगह पर जहाँ पर ब्लैक भी रहते हैं वाइट भी रहते हैं, तो इसीलिए उनके मन में एक सिंपैथी था कि ये लोग भी नहीं मारा जाए, वो लोग भी नहीं मारा जाए, ठीक है। वो नहीं चाहते थे ये चीज़, और इस सारी चीज़ जो है वो कैसे ठीक होगा वो यही सोचते थे। इसी मकसद को लेकर एक पोएम जो है लिखा गया है। तो ये जो सिचुएशन है, सिचुएशन के लेकर ये पोएम है। अब दोस्तों, एक चीज़ मैं आप सभी को पढ़ के सुना देता हूँ, इसको एक बार सुन लीजिए तो आपको ये चीज़ जो है फिर से क्लियर हो जाएगी। Derek Walcott's 1962 poem A Far Cry from Africa response to the Mau Mau uprising in Kenya. Derect Walcott के द्वारा लिखी गई जो पोएम है 1960 में जो 62 में जो पब्लिश किया गया था far cry from Africa, एक पोएम है किसको लेकर? माओ माओ के जो दल, दल है केनिया में जो कि अपराइजिंग हुए थे उसको लेकर। A guerrilla war fought by native Kenyans against British colonist from 1952 to 1960। और ये जो दल है एक गेरिला वॉर फाइट किया था ब्रिटिश के अगेंस्ट, कब? 1952 से 1960 तक।
The speaker implied to be from a colony just as Walcott himself was, has both African and English heritage. Speaker जो है, जो पोएट है, वो नहीं चाहते थे ये, ये जो सारी चीज़ें इसको, मतलब वो कॉलोनी को भी नहीं पसंद करते, जो कॉलोनी की जो रिचुअल्स है वो नहीं पसंद करती थी इसको, लेकिन वो नहीं चाहते थे कि दोनों के मन, दोनों के बीच ये जो लड़ाई है चलता रहे। मतलब उसके मन के मन में अफ्रीकन के लिए भी प्यार था, इंग्लिश को लेकर भी प्यार था। Although the speaker hates colonial rule, देखिए यहाँ पर बताया गया है कि लेखक जो है, जो पोएट है, उन कॉलोनियल जो रूल उसको पसंद नहीं करते थे। He also bristles against the gruesomes of the rebellion, creating a feeling of deep ambivalence and confusion regarding his loyalties. लेकिन ये जो खून खराब है इसको भी वो पसंद नहीं करते थे। Ultimately the poem treats both the violence in Kenya and the speaker's own conflicted identity as the part of legacy of colonization. और ये जो पोएम है, इस पोएम उसी के लिए लिखा है जो, अ, माओ माओ के जो दल था, जो केन्या के दल था, उन लोगों ने इसके खिलाफ लड़ने के बाद किस तरह से जो वायलेंस क्रिएट किया था कॉलोनियल, कॉलोनियलिज्म के ऊपर, उसको लेकर ये पोएम है। Rather than finding a way out of his legacy, the speaker expresses the deep pain persistently causes. और इस ये जो सिचुएशन है इससे बाहर आने के अलावा, बाहर आने के कोई उसको रास्ता नहीं मिला पोएट को, इसीलिए उन्होंने अपना जो डीप पेन है इस पोएम के थ्रू हम लोगों को बताया है। तो ये था पोएम का बैकग्राउंड। अब हम लोग पोएम जो है लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करेंगे, तो चलिए देख लेते हैं। A wind is ruffling the tawny pelt. एक तेज़ हवा जो कि बह जा रहा है। The tawny pelt, tawny pelt मतलब है ब्राउन कलर के जो एनिमल्स के बाल होते हैं शरीर पर, उसको कहते हैं ट्वेनी पेल्ट। यहाँ पर ट्वेनी पेल्ट बताया गया है Africa की जो ग्राउंड है जहाँ पर घास वगैरह होते हैं उस ग्राउंड को। तो एक तेज़ हवा है जो कि बह जा रहा है Africa के ग्राउंड के ऊपर से। Kikuyu quick as flies, Kikuyu नाम की जो दल है, मतलब माओ माओ जो दल है, वो दल कैसे जा रहा है? Flies की तरह, मक्खी की तरह, बहुत जल्दी जा रहा है मक्खी की तरह। कहाँ पर जा रहा है? Batten upon the bloodstreams of the veldt. Batten मतलब है दोस्तों किसी चीज़ से जो उसका विटामिन है उसको लेना। Blood streams of the veldt, veldt मतलब है ग्राउंड। तो Africa की जो ग्राउंड है, ग्राउंड में बहुत सारे इंसान जो है उसकी जो शरीर से विटामिन जो है वो लोग चूस रहा है, मतलब जो इंसान उन लोगों को मार दिया जा रहा है, ठीक है। किस को, कौन लोग मार रहे हैं उसको? माओ माओ के जो दल है वो लोग। Corpses are scattered through a paradise. देखिए पैराडाइज इमेज यहाँ पर Africa के ग्राउंड को क्यों दिखाया गया? क्योंकि Africa नॉर्मली पैराडाइज है, वहाँ पर बहुत सारे पेड़ पौधा होते हैं, है ना। लेकिन फिलहाल Africa के जो पैराडाइज ग्राउंड है वो पैराडाइज नहीं है, वह अभी नर्क के बराबर है, क्योंकि corpses are scattered through a paradise. जो पैराडाइज के जो ग्राउंड था, Africa के जो पैराडाइज ग्राउंड है, ग्राउंड के ऊपर लाशों का ढेर बिछड़ा हुआ, यहाँ पर वहाँ पर चारों ओर फैला हुआ है, चारों ओर लाशों का ढेर है, ठीक है।
Only the worm colonial of carrion cries. सिर्फ एक ही चीज़ है वहाँ पर, क्या है? वार्म। लाशों का जो ढेर है, लाशों का ढेर के ऊपर बहुत सारे वार्म है और उससे लाश का जो विटामिन है उसको चूस है। लाशों पर वार्म होते हैं, जब कोई लाश अगर नष्ट हो जाए तो उसके उससे बहुत वार्म वहाँ पर होते हैं, ठीक है। Waste no compassion on this separated dead. Compassion का मतलब है दया। दया नाम की कोई चीज़ भी वहाँ पर नहीं है। सिर्फ क्या है? सेपरेटेड डेड, मतलब अलग अलग लाश। यहाँ पर है ब्रिटिश का लाश, वहाँ पर है अफ्रीकन का लाश, जो माओ माओ का दल है। इस तरफ से भी लोग जो है मारा जा रहे हैं, उस तरफ से भी लोग जो है मारा जा रहे हैं, माओ माओ का दल और ब्रिटिश का दल। Statistics justify and scholars says. Statistics मतलब जो लोग लाश को काउंट करते हैं उसको कहते हैं स्टैटिस्टिक्स। तो वो लोग क्या कर रहे हैं, वो लोग लाश कितनी जो लाश का संख्या है उसको गिन रहे हैं, और स्कॉलर जो स्कॉलर है वो कह रहे हैं कि कैसे इसका क्या हुआ, कैसे हुआ, ये सारी चीज़ जो है बता रहा है। Statistics justify and scholar sees the salience of the colonial policy. Colonial policy का मतलब है दोस्तों, कॉलोनी जब एस्टैब्लिश्ड होते हैं उसको कहते हैं कॉलोनियल पॉलिसी। तो स्टैटिस्टिक गुन रहा है कि कितने लाश यहाँ पर ढेर है, और स्कॉलर कह रहे हैं कि ये जो चीज़ है क्यों हुआ, ठीक है। ये वो लोग कह रहे हैं कि अगर कोई भी कॉलोनियल इस्टेब्लिशमेंट होगा तो इस तरह से छोटी मोटी जो घटनाएं होती रहेगी, मतलब ये जो लाश वगैरह है ये एक छोटी सामान्य चीज़ है उनके लिए, ठीक है। Is that to the white child hacked in bed, लेकिन सब कुछ ठीक है। पोएट के मन में सवाल है, लेकिन उस बच्चे ने क्या किया था, वो जो वाइट बच्चा है उसने क्या किया था, उसको क्यों मारा गया, वो तो इसके बारे में कुछ नहीं जानता था, क्या है क्या नहीं, वो तो इसके बारे में कुछ भी नहीं जानता, लेकिन उसको क्यों मारा गया। Savages expendable as Jews, इसके लिए कि जो हिटलर के जो नासिस थे उन लोगों ने ज्यूज़ को मार दिया था, इसलिए क्या, इसलिए उस वाइट पीपल को मारा, मार दिया कि वाइट जो बच्चा है उसको। यही चीज़ पूछना चाहते हैं पोएट, ठीक है। इस पैरा का मतलब क्या है दोस्तों कि चारों Africa के जो ग्राउंड है, ग्राउंड के ऊपर एक तेज़ हवा बह जा रहा है जो कि बिल्कुल अच्छी नहीं है, उसका खुशबू एकदम अच्छी नहीं है, ठीक है। और जो Kikuyu नाम की जो दल है वो यहाँ वहाँ भटक रहा है, किसके लिए, जो वाइट पीपल है उन लोगों को मार देने के लिए, क्योंकि वो लोग, मैंने बताया था कि वो लोग टॉर्चर की, टॉर्चर के खिलाफ, ब्रिटिश का जो टॉर्चर है उसके खिलाफ आवाज़ उठाई थी, तो इसलिए उन लोग वाइट पीपल जो भी थे, एक बच्चा भी हो सकता है उसको भी मार दिया, मार दे रहे थे, ठीक है। और चारों ओर जो पैराडाइज का जो ग्राउंड है, मतलब Africa ग्राउंड को पैराडाइज के साथ कंपेयर किया जाता है, और उसका जो ग्राउंड है, ग्राउंड के ऊपर बहुत सारे लाश बिछड़ा हुआ है, यहाँ हुआ चारों ओर फैला हुआ है लाश, लाशों का ढेर है, और लाशों पे सिर्फ क्या चीज़ है, वार्म है, क्योंकि उसको क्या होता है, दफनाया जाता है, लेकिन दफनाने के लिए कोई लोग वहाँ पर नहीं है, सिर्फ वार्म है लाशों के ऊपर, ठीक है।
और क्या है, वेस्ट नो compassion, compassion नाम की कोई चीज़ नहीं है, दया नाम की कोई चीज़ नहीं है, सिर्फ चारों ओर क्या है, सेपरेटेड डेट। इस तरह पे व्हाइट पीपल का डे लाश और इस तरह पे माओमा दल का जो अफ्रीकन पीपल उस, उनका लाश, क्योंकि जब माओमा दल उन लोगों को मारेंगे तो वो भी नहीं छोड़ेंगे उनको, वो भी उनको मारेंगे, ठीक है। तो इस तरह से दोनों तरफ ही लाशों का ढेर है। और स्टैटिस्टिक्स और जो स्कॉलर है वो लोग गिन रहा है कि कितना लाश हुआ, और वो लोग कह रहे हैं कि अगर कोई भी कॉलोनी इस्टेब्लिश्ड होगा तो इस तरह से जो मारपीट ऐसा होता रहेगा, ठीक है। तो इस कोई बड़ी चीज़ नहीं है, एक छोटी सामान्य चीज़ है। लेकिन पोएट पूछना चाहते हैं लेकिन उस बच्चे ने क्या किया था, वो जो छोटी बच्चा है उसने क्या किया था, उसको क्यों मार दिया गया? और ऐसा कि इसलिए किया कि नाज़ीस ने Jews को मार दिया था, इसलिए जो Jews लोग हैं उन लोगों को नाज़ीस ने मार दिया था, हिटलर की, तो इसलिए क्या मार दिया गया उसको। Threshed out by beaters, the long rushes break in a white dust of ibises, whose cries have wailed since civilization's dawn. देखिए इसका मतलब बीटर्स मतलब है दोस्तों ढोल बजाना, ठीक है। The long rushes break, एक बहुत लंबी ब्रेक के बाद। अब इसका अगर मतलब बताया जाए तो आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ पहले। Africa में क्या होता है, जब कोई चीज़, कोई एनिमल को वो लोग ढूंढते हैं उसको मारने के लिए, तो वो लोग ढोल लेकर ढूंढता है, क्योंकि वो लोग जहाँ झोप झाड़ी है उस पर छुप जाता है, तो ढोल बजाने के बाद क्या होता है, वो लोग वहाँ से बाहर आ जाते हैं। तो जो वाइट पीपल है उन लोगों को इस तरह से मार दिया जा रहा था। तब वो लोग ढोल बजा रहे थे और वो लोग जो वाइट पीपल जो है वो बाहर आ रहे थे और उनको मार दिया जा रहा था, ठीक है। अब दोस्तों in a white dust of ibises, ibises नाम के एक पक्षी है जो कि सिविलाइजेशन पक्षी माना जाता है। मतलब जब सिविलाइजेशन क्रिएट होता है तो ibises पक्षी वहाँ पर आते हैं और उनकी जो, उसकी जो लाश, मतलब वो लोग ibises जो पक्षी है वो भी मार दिया जाता है तब, और उसकी जो डस्ट है यहाँ वहाँ फैला होता है, ठीक है। तो ibises जो पक्षी है उसकी जो डस्ट है, उसकी बॉडी का जो डस्ट है, धूल है, वो यहाँ पर वहाँ पर बिछड़ा हुआ पड़ा हुआ है, ठीक है। Whose cries have wailed since civilization's dawn, और ibises का जो क्राइज है, मतलब ibises पक्षी वहाँ पर आ गया है, इसका मतलब सिविलाइजेशन हो रहा है, तो उसका जो, उसका जो आवाज़ है वो चारों ओर सुना जा रहा है, इसका मतलब है सिविलाइजेशन जो है उसका आरंभ हो चुका है। Civilization's dawn मतलब सिविलाइजेशन का सुबह स्टार्ट हो रहा है केवल, ठीक है। तो इस लाइन का मतलब क्या हुआ कि जो बीटर से वो लोग ढोल बजा रहे हैं और सभी को बाहर आ, बाहर लेकर आ रहे हैं और उनको मार दिया जा रहा है। और ibises पक्षी क्या है, वो क्राइज कर रहे हैं कि सिविलाइजेशन आरंभ हो चुका है, हम्म, ठीक है। From the parched river और beast-teeming plain, और कहाँ से कह रहे हैं ये, from the parched river, parched river के पास से, और जो beast teeming plain, beast teeming plain मतलब जो ग्राउंड में बीस्ट है उसको कहते हैं beast teeming plain, ठीक है। The violence of beast on beast is read as natural law, but upright man seeks his divinity by inflicting pain.
एक पशु दूसरे पशु पर टॉर्चर कर सकते हैं, दोनों में लड़ाई हो सकता है, लेकिन जो इंसान है वो कैसे कर सकते हैं ऐसा? मतलब पशु के साथ पशु, एनिमल के साथ एनिमल जो मारपीट है वो हो सकता है, वो नेचुरल है, लेकिन इंसानों के साथ इंसान की जो लड़ाई है ये क्यों हो रहा है? ये तो नेचुरल नहीं है, ये तो सिर्फ पेन है। Delirious as this worried beast, his words dance to the tightened carcass of a drum, while he calls courage still that native breed of the white peace contracted by the deed. देखिए यहाँ पर, delirious as this worried beast, his words dance to the tightened carcass of a drum. देखिए क्या ये, इसका मतलब है कि वो लोग एक दूसरे को मार रहे हैं, ठीक है, इतना, इतना तो ठीक है, लेकिन मार देने के बाद भी खुशी से एक दूसरे में जो आनंद है, आनंद के मारे वो लोग नाच रहे हैं, ड्राम बजा रहे हैं, ये किस तरह की चीज़ है? While he calls courage still that native breed, वो लोग जिसको करेज कह रहे हैं, मतलब साहस कह रहे हैं वो लोग जिसको, एक, एक native dread करने के बाद, एक बहुत ही गलत काम करने के बाद, of the white peace contracted by the dead, लेकिन वो लोग जो मार दिया एक दूसरे को, तो पीस उन लोगों में तो क्रिएट हो गया। मतलब जो अफ्रीकन है वो लोग ने व्हाइट पीपल को मार दिया, व्हाइट पीपल ने अफ्रीकन को मार दिया, तो दोनों के बीच में एक पीस क्रिएट हो गया, इसका मतलब यही है, ठीक है। तो दोनों में पीस क्रिएट हो गया, पॉइंट एक कहना चाहते हैं। Again brutish necessity wipes its hand, लेकिन फिर भी, फिर भी क्या ज़रूरत थी ब्रिटिश नेसेसिटी, मतलब इतना क्या ज़रूरत थी इसकी। Upon the napkin of a dirty cause again a waste of our compassion, फिर से एक ही गलत काम करने की क्या ज़रूरत था, मतलब फिर से एक दूसरे को मार दिया उन लोगों ने। जो माओ माओ की दल है उन लोगों ने व्हाइट पीपल को मारा और वो लोग ने इन लोगों को मारा। तो फिर से जो है अपने हाथ को डार्टी किया और डार्टी करने के बाद वो लोग नैपकिन में फिर से पहुंच रहे हाथ को। एज विद Spain, जैसे कि Spain लोग जो है the gorilla wrestles with the superman, जैसे Spain में क्या होता है, गोरिल्ला जो है superman के साथ लड़ रहा है, उस तरह से, उस तरह से ट्रीट हो रहे हैं यहाँ पर। I who am poisoned with the blood of both, मैं जो कि पॉइजनड हूँ, अंदर अंदर में जहर भरा हुआ है मेरा, क्योंकि, क्योंकि मेरे पास उनका भी खून है, इनका भी खून है, दोनों का खून है। मैंने बताया था कि पोएट जो है था, पोएट जो है उनकी ग्रैंड मदर जो थे वो थे वाइट और ग्रैंडफादर थे ब्लैक, तो दोनों का खून उनके खून में है, इसलिए वो कहना चाहते हैं कि मेरे खून में जो है पॉइजन भरा हुआ है, क्योंकि मेरे पास इसका भी खून है उसका भी खून है, तो मैं किसका सपोर्ट करूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। Where shall I turn divided to the vein, मैं किस तरफ जाऊँ, इस तरफ या उस तरफ, मेरी जो जीवन है वो वेन हो चुका है, व्यर्थ हो चुका है। I who have cursed, मैं जो कि शापित हूँ, the drunken officers of British rule, और मैं नहीं मानता ये जो ड्रंकन British rule है इसको नहीं मानता मैं। How choose between the Africa and the English tongue I love, लेकिन फिर भी मैं किसको चूज़ करूँ, अफ्रीकन को या फिर जो इंग्लिश टंग, जो मेरी भाषा है इसको, जो इंग्लिश टंग मैं जिसको प्यार करता हूँ, बिट्रे देम बोथ, दोनों को ही बिट्रे करता हूँ, और give back what they give, और जो वो लोग जो चाहते हैं उसको वापस वही दे दूँ, ठीक है। उन लोगों को बिट्रे करूँ या फिर उन लोगों ने मेरे साथ जिस तरह, जिस तरह से ट्रीट किया है वैसा ही ट्रीट करूँ उन लोगों के साथ।
How can I face such slaughter and be cool, मैं कैसे इसको फेस कर सकता हूँ, मैं कैसे कूल रह सकता हूँ। How can I turn from Africa and live, मैं कैसे Africa की ओर से जो अपना मुंह है उसको घुमा कर जिंदा रह सकूँ, मतलब Africa की ओर ना देखूँ, मैं Africa को छोड़कर कैसे जिंदा रह सकता हूँ। गाइस ये थी इसकी कुछ एक्सप्लेनेशन। तो I hope कि आपको पूरी चीज़ जो है क्लियर हो गई होगी। फिर भी अगर कोई भी दिक्कत वाली बात है तो कमेंट में बताना, मैं उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। और मैंने इसका बंगाली समरी भी बनाया है, तो आप लोग अगर उसको देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन किया हुआ है, वहाँ से उसको देख लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक अच्छे से रहिए। Thanks for watching. और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी करना, ठीक है।